हाय गाइस, आज की इस वीडियो में लेकर आया हूँ रियलमी का एलईडी स्मार्ट बल्ब। पहले इस बॉक्स कंटेंट में क्या-क्या मिल रहा है इसको पहले चेक कर लेंगे, उसके बाद इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका एक रिव्यू शेयर करेंगे। यहाँ पर 16 मिलियन कलर मिलेगा और लाइट वेव मोड दिया गया है। लाइट वेव मोड से क्या होता है, अगर म्यूज़िक चलता है तो म्यूज़िक जिस तरह से कम ज़्यादा होगा उसके हिसाब से लाइट भी कम ज़्यादा होता रहेगा। और यहाँ पर 13 साल का लाइफ स्पैन दिया गया है। अगर डेली का 5 घंटे चलता है तो उसके हिसाब से ये 13 साल तक चलेगा। तो इसका टोटल जो लाइफ टाइम है पच्चीस हज़ार घंटे का यहाँ पर लाइफ टाइम दिया गया है। तो टोटल पच्चीस हज़ार घंटे चलेगा। तो उसके हिसाब से अगर डेली का पाँच घंटे चलता है तो उसके हिसाब से तेरह साल तक ये लाइट चलेगा। और यहाँ पर इसका जो कलर टेम्परेचर दिया गया है सत्रह सौ के से साढ़े छः हज़ार के तक कलर टेम्परेचर यहाँ पर दिया गया है। ये नॉन फ्लिकरिंग लाइटिंग है, यहाँ पर फ्लिकरिंग का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इसमें जो मटेरियल दिया गया है फायर रेसिस्टेंट मटेरियल यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर इसका जो एम आर पी मेंशन किया गया है one thousand one hundred ninety nine, लेकिन मैंने इसको रियलमी डॉट कॉम से लिया है सेवन नाइन नाइन में। और ये नाइन वाट का है। ये रियलमी डॉट कॉम और फ्लिपकार्ट दोनों जगह में ही अवेलेबल है। दोनों का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसका और एक भी मॉडल आता है जो बारह वाट का है, ट्वेल्व वाट का है, जिसका प्राइस ट्रिपल नाइन है, जो रियलमी डॉट कॉम और फ्लिपकार्ट दोनों जगह में ही मिल जाएगा। बॉक्स में कहीं पर भी दो साल का वारंटी के बारे में मेंशन नहीं किया गया है, जो रियलमी डॉट कॉम और फ्लिपकार्ट में मेंशन किया गया है कि इस बल्ब में दो साल का वारंटी मिलेगा। और बॉक्स के इस साइड में यहाँ पर पावर सेविंग के बारे में मेंशन किया गया है, जितना स्टार ज़्यादा होगा उतना पावर सेविंग ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दो स्टार दिया गया है। और बॉक्स के इस साइड में यहाँ पर एक गूगल और एलेक्सा दोनों के साथ ही ये काम करेगा। अब टाइम आ चुका है बॉक्स को ओपन करने का। बॉक्स ओपन करने के बाद मिल रहा है ये बल्ब, और बल्ब के साथ यहाँ पर आ, कुछ यूज़र गाइड यहाँ पर मिल रहा है, गूगल के साथ ये किस तरह से काम करेगा। और रियलमी का एक यूज़र गाइड यहाँ पर यूज़र मैनुअल मिल रहा है। और ये एलेक्सा के साथ किस तरह से काम करेगा, किस तरह से कंट्रोल होगा, इसके बारे में कुछ यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिया गया है। और यहाँ पर रियलमी का यूज़र मैनुअल के पीछे की तरफ यहाँ पर वारंटी कार्ड के बारे में मेंशन किया गया है। और यहाँ पर देखिए दो साल के वारंटी के बारे में मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर इस बल्ब को यूज़ करने के लिए दोनों ऐप की ज़रूरत है। एक है रियलमी लिंक ऐप, और अगर आप वॉइस से कंट्रोल करना चाहते हो तो आपको गूगल होम ऐप का इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो मेरा पहले से रियलमी लिंक ऐप और गूगल होम ऐप इंस्टॉल किया हुआ है, आप इसको इंस्टॉल कर लेना। तो किस तरह से इसको कनेक्ट किया जाता है, यहाँ पर मैं रियलमी ऐप ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर रियलमी लिंक ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर इस बटन में प्रेस करना पड़ेगा और यहाँ पर पेयर करना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ और यहाँ पर लाइटिंग में क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर जीपीएस यहाँ पर ऑन करना पड़ेगा। तो लोकेशन मैंने यहाँ पर ऑन कर दिया।
और यहाँ से इसको, इस बल्ब को प्रेस करता हूँ और यहाँ पर देखिए इसको गॉट it यहाँ पर प्रेस करता हूँ। और अब यहाँ पर इसको वाईफाई के साथ इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। वाईफाई होने से ही तभी ये काम करेगा। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड दे देता हूँ। तो पासवर्ड देने के बाद यहाँ पर एक नया इंटरफेस चलाया और यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है किस तरह से इसको कनेक्ट करना है। लाइट को ऑन करने के बाद, पावर ऑन करने के बाद यहाँ पर दो सेकंड ऑन और दो सेकंड ऑफ करना पड़ेगा। ऐसे फाइव टाइम्स करना पड़ेगा और एक कनेक्ट हो जाएगा। क्लिक करने के बाद कंफर्म कर देता हूँ और इसको नेक्स्ट करता हूँ। अभी देखिए ये सर्चिंग कर रहा है। तो यहाँ पर जैसे बताया दो सेकंड ऑन और दो सेकंड ऑफ करना पड़ेगा तभी ये कनेक्ट होगा। तो ऐसे फाइव टाइम्स करना पड़ेगा और एक कनेक्ट हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर लाइट का जो कनेक्शन है यहाँ पर चला आया और मैं इसको यहाँ पर देखिए realme LED smart bulb और इसमें मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ही ये पेयर हो जाएगा। अभी ये कनेक्ट हो रहा है वाईफाई के साथ। वाईफाई के साथ कनेक्ट होने के बाद ही इसको यूज़ कर पाऊँगा। अभी डन कर देते हैं और यहाँ पर देखिए ये कनेक्ट हो गया पूरी तरह से। अब मैं इस लाइट को रियलमी लिंक ऐप से कंट्रोल कर पाऊँगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर ऑन किया और देखिए लाइट का कलर यहाँ पर चेंज कर पाऊँगा। वाइट में जाता हूँ तो देखिए यहाँ पर वाइट का ऑप्शन है और यहाँ से वाइट कलर या दूसरा कोई कलर यहाँ पर रख पाऊँगा। और इसका ब्राइटनेस जो है मैं यहाँ से कम ज़्यादा कर पाऊँगा। जैसे ब्राइटनेस कम ज़्यादा हो रहा है, देखिए ब्राइटनेस कम ज़्यादा हो रहा है, तो इसके हिसाब से मैं ब्राइटनेस यहाँ पर चेंज कर पाऊँगा। और यहाँ पर जो कलर ऑप्शन है, देखिए यहाँ पर ऊपर में एक कलर का ऑप्शन है, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और इसका हिसाब से यहाँ पर कलर मैं चेंज कर पाऊँगा। जहाँ पर क्लिक करूँगा उसके हिसाब से यहाँ पर कलर हो जाएगा। देखिए रेड, यहाँ पर ब्लू, देखिए ब्लू कलर, यहाँ पर ग्रीन, तो इसके हिसाब से यहाँ पर येलो, जहाँ पर मैं क्लिक करूँगा उसके हिसाब से यहाँ पर कलर चेंज होगा और इसका भी ब्राइटनेस मैं यहाँ से कम ज़्यादा कर पाऊँगा। अब यहाँ पर और एक फीचर्स है सिनारियो मोड। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर काफ़ी सारा यहाँ पर मोड दिया गया है, काफ़ी सारा यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, गुड नाइट, देखिए जेंटल, तो यहाँ पर काफ़ी सारा ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, रिलैक्सिंग, कलरफुल। तो यहाँ पर अगर कलरफुल ऑटोमेटिकली ये कलर चेंज होगा। देखिए नॉर्मली ये कलर चेंज हो रहा है, डेजल, तो इसके हिसाब से यहाँ पर कलर चेंज होता जाएगा। वर्किंग, ब्रिलियंट, यहाँ पर भी देखिए रैंडमली ये कलर चेंज होगा। रीडिंग, तो यहाँ पर काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है कलर चेंज का। अगर आ, कोई भी ऑप्शन यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। तो मैं बैक में जाता हूँ और यहाँ पर जैसे बताया यहाँ पर आ, कलर, यहाँ पर लाइट ऑफ और ऑन भी आप कर पाओगे। और यहाँ पर टाइमर भी दिया गया है, यहाँ से आप टाइम भी कर पाओगे, यहाँ पर टाइम सेटिंग कर पाओगे। तो मैं फ़िलहाल इसको बैक में जाता हूँ। तो अब यहाँ पर लाइट वेव मोड किस तरह से काम करता है इसका सेटिंग मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर लाइट वेव मोड ऑन करता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप कोई गाना चलाते हो, कोई ऑडियो यहाँ पर चलाते हो, तो उसके हिसाब से यहाँ पर देखिए कलर चेंज होगा। जब भी मैं बात कर रहा हूँ उसके हिसाब से यहाँ पर देखिए कलर चेंज हो रहा है। जब भी मैं साइलेंट हो जा रहा हूँ देखिए अभी ये टोटल एक सिंगल कलर में रह जा रहा है। जब भी मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर कांस्टेंट ये देखिए कलर चेंज होता रहता है। तो जब भी मैं साइलेंट हो जा रहा हूँ, देखिए अभी साइलेंट हो रहा हूँ, तो यहाँ पर एक सिंगल कलर में रह जा रहा है। और जब भी मैं बात कर रहा हूँ तो इसका कलर चेंज होता जा रहा है। तो अगर मैं यहाँ पर कोई एम पी थ्री सॉन्ग या ऑडियो चलाऊँ तो उसके हिसाब से इसका जो कलर अलग अलग कलर इफेक्ट देखने को मिलेगा, अलग अलग कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो फिलहाल मैं कोई गाना नहीं चला रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट की वजह से मैं कोई गाना नहीं चला रहा हूँ। तो अगर आप कोई गाना चलाते हो तो उसके हिसाब से यहाँ पर कलर चेंज होगा। तो अब यहाँ पर गूगल होम किस तरह से कनेक्ट किया जाता है ये आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर गूगल होम ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं प्रेस करता हूँ ऐड बटन में और यहाँ पर डिवाइस सेट करना पड़ेगा, सेट अप डिवाइस, इसमें प्रेस करता हूँ। प्रेस करने के बाद वर्क विथ गूगल, तो यहाँ पर आपको प्रेस करना पड़ेगा इस इस जगह में। तो यहाँ पर आने के बाद यहाँ से ऊपर में रियलमी लिंक ऐप आपको सर्च करना पड़ेगा, रियलमी लिंक ऐप। तो यहाँ से मैं रियलमी का लिंक ऐप सर्च करता हूँ और देखिए ये चला आया। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पर एक्सेप्ट टू कंटिन्यू इसको प्रेस करना पड़ेगा और यहाँ पर देखिए इसको येस I am इन और ये कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा रियलमी रियलमी से। तो लॉगिन करने के बाद अगर आप ऑथराइज़ करोगे तभी ये गूगल होम ऐप के साथ ये कनेक्ट होगा। तो अकाउंट में लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पर ऑथराइज़ करना पड़ेगा तभी ये गूगल ऐप यहाँ से गूगल ऐप से कंट्रोल होगा या रियलमी का बल्ब। तो यहाँ पर ऑथराइज़ कर रहा हूँ और देखिए नेक्स्ट टू सेटअप, सेटअप करना पड़ेगा। अब ये कनेक्ट हो जाएगा। अभी ये बल्ब गूगल होम ऐप के साथ कनेक्ट हो चुका है। देखिए कनेक्ट होने के बाद मैं यहाँ से इसको कंट्रोल कर पाऊँगा। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए अभी ये ऑफ है, तो यहाँ से मैं इसको ऑन कर पाऊँगा। तो गूगल होम ऐप से भी इसको कंट्रोल कर पाऊँगा और ये आप अमेज़न एलेक्सा उसके साथ भी इसको कंट्रोल आप कर पाओगे। तो जैसे जैसे मैं यहाँ से ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर पाऊँगा, ब्राइटनेस कम कर रहा हूँ तो कम, एकदम कम यहाँ पर देखिए हो रहा है। और अगर इसको मैं ज़्यादा कर रहा हूँ तो देखिए ब्राइटनेस ये ज़्यादा हो रहा है। और कलर भी यहाँ से मैं चेंज कर पाऊँगा गूगल होम ऐप से। इस तरह से अगर आप कलर रखना चाहते हो उसके हिसाब से यहाँ पर देखिए रेड, तो यहाँ पर काफ़ी सारे कलर ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, पिंक, तो इसके हिसाब से यहाँ पर कलर सेटिंग आप कर पाओगे। तो इसको फ़िलहाल मैं रख रहा हूँ और इसको वॉइस कंट्रोल किस तरह से किया जाता है उसका भी सेटिंग यहाँ पर आपको दिखाऊंगा। अब इस लाइट को वॉइस कंट्रोल से कैसे यूज़ किया जाता है वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ से देखिए यहाँ पर वॉइस का जो यहाँ पर ऑप्शन है, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। Hey Google turn off the light. तो यहाँ पर देखिए लाइट बंद हो चुका है।
Sure, turning the Realme Smart Bulb off.
तो ये वॉइस कमांड से भी ये काम करता है। तो यहाँ से मैं इसको फिर ऑन करूँगा। तो यहाँ से मैं इसको प्रेस करूँगा फिर से, Hey Google turn on the light.
Sure.
Turning the Realme Smart Bulb on.
देखिए अभी ये ऑन हो चुका है। तो यहाँ से कलर भी आप चेंज कर पाओगे, तो किस तरह से कलर चेंज किया जाता है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ से मैं टैप करता हूँ, hey Google make the colour red. तो देख और देखिए ये रेड कलर हो चुका है।
Got it, changing the Realme Smart Bulb to red.
तो इसको मैं ब्लू भी ब्लू से भी कन्वर्ट कर पाऊँगा। Hey Google make the colour blue.
Alright, changing the Realme Smart Bulb to blue.
तो देखिए इस तरह से आप यहाँ से वॉइस कमांड से आप कलर कंट्रोल कर पाओगे, ब्राइटनेस भी आप कम ज़्यादा कर पाओगे। तो यहाँ से कलर चेंज कर पाओगे, ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर पाओगे, इसको आप ऑन ऑफ भी यहाँ से कर पाओगे। तो रिव्यू करने के बाद अब बात करते हैं इसका प्राइस के बारे में। सेवन नाइन नाइन में मुझे लगता है ये प्राइस जस्टिफाई करता है इस बल्ब के लिए, क्योंकि इस प्राइस में दूसरा भी बल्ब आपको मिल जाएगा। विप्रो का प्राइस इससे थोड़ा कम है, छः सौ में शायद मिल जाएगा, इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। और इस प्राइस में आपको एम आई का भी बल्ब मिल जाएगा, जिसमें आपको सिक्सटीन मिलियन कलर भी मिलेगा। उसका वारंटी थोड़ा कम है, सिक्स मंथ का वारंटी है, यहाँ पर दो साल का आपको वारंटी मिलेगा। तो लगभग जो जो फीचर्स यहाँ पर रियलमी बल्ब में मिलेगा आपको एम आई में भी सेम ही फीचर्स आपको देखने को मिलेगा। ले-, लेकिन यहाँ पर जो extra features light wave mode दिया गया है, इस प्राइस रेंज के अंदर मुझे लगता है दूसरा कोई बल्ब में इस तरह का फीचर्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस अगर आपको इस वीडियो के रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूँगा उस कमेंट का आंसर देने का। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए। मुलाकात होगा अगले वाला वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।